इस खबर में आपको बताएंगे कि जो मैथ के लेने के लिए रिस्ट्रिक्शंस थी class 11 में कि कौन basic math लेगा कौन स्टैंडर्ड मैथ लेगा, तो इसमें गवर्नमेंट ने या जो CBSE ने थोड़ा सा इसमें कुछ चेंजेस किए हैं कि पहले ये था कि जो basic math लेगा क्लास 10th में वो और 11th class में स्टैंडर्ड मैथ नहीं ले सकता है। बट अभी इसमें थोड़ा सा चेंज किया गया है कि जो बच्चा basic math लिया हुआ है क्लास 10th में वो 11th में भी स्टैंडर्ड मैथ ले सकता है। तो ये बहुत ही अच्छा है उन बच्चों के लिए जिनकी मैथ कमज़ोर है, अगर वो 10th में निकालना चाहते हैं तो आराम से निकाल सकते हैं, उनको 11th में भी मैथ लेने का पूरा का पूरा मौका दिया जाएगा। तो ये अच्छी अपॉर्चुनिटी। ऐसा क्यों किया गया है? क्योंकि कोरोना की वजह से जो कोरोना सिस्टम चला रहा है, पूरा एजुकेशन सिस्टम तो कोरोना इस समय चला रहा है, तो ऑनलाइन क्लासेस तो ऐसी फर्जी चल रही हैं, ठीक है। तो students are appearing to opt for option 2 to appear in compartment examination in mathematics standard being desirous to pursue mathematics in class 11। पहले ये जो था कि फिक्स था कि अगर आपको 11th में स्टैंडर्ड मैथ लेनी है तो आपको स्टैंडर्ड मैथ क्लास 10th में लेना ही होगा। बट अभी जो सिस्टम हुआ है उसमें अगर आपने बेसिक लिया हुआ है, क्योंकि 9th में बहुत सारे बच्चों ने सेलेक्ट किया हुआ है कि हम basic math पढ़ना चाहते हैं, और 10th में भी शायद सेलेक्ट किया होगा कि उनको basic math पढ़ना है, तो ऐसे केस में थोड़ी सी जो समस्या थी कुछ बच्चों के साथ जो 11th में मैथ लेना चाहते हैं अगर, लेकिन इसमें एक रेस्ट्रिक्शन लगाई गई है कि जो भी आप बच्चे को जिसको भी आप 11th में मैथ दे रहे हैं तो आप एक बार उसका एप्टीट्यूड और एबिलिटी एक बार देख लें कि वो बच्चा काबिल है कि नहीं। ऐसे ही आप किसी को ज़बरदस्ती मैथ ना पकड़ा दें। अगर कभी कभार क्या होता है कि कुछ गार्जियन कहते हैं कि हमारा बच्चा मैथ से ही पढ़ेगा तो उसको ज़बरदस्ती मैथ दिलवा देते हैं, बट बच्चा वो 11th और 12th दोनों में उसको झेलता रहता है, ठीक तरीके से उसमें नहीं कर पाता है। तो आइए हम आपको इसी पूरे जो मैंने समरी आपको बताई है यही पूरी इस नोटिस में दी गई है, उसको जान लेते हैं कि white circular number this F1002 CBSE, और ये बाकी पूरा नोटिस का डिटेल दिया हुआ है कि इन्होंने एक जो 10th of जनवरी को जो निकाला था। तो अभी भी जो समस्या थी कि काफ़ी सारे लोग जो स्टैंडर्ड मैथ लिए भी थे और जो basic math लिए थे, अभी पिछले साल एग्जाम दिया है जिन्होंने, तो अभी वो 11th class में मैथ ले सकते हैं कि नहीं ले सकते, बड़ी समस्या थी। तो उस समस्या को उन्होंने समाधान किया है और यही चीज़ हमारे हिसाब से कि अगले साल में भी कंटिन्यू करेगी, यानी नए नेक्स्ट सेशन में भी यही चीज़ कंटिन्यू करेगी, क्योंकि जो पिछले साल एग्जाम हुआ था वो दो पैटर्न में हुआ था, एक स्टैंडर्ड मैथ और basic math के रूप में। बट इस बार आपको इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है अगर आप चाहते हैं तो। अब इसके लिए एक और चीज़ था कि अगर आपको स्टैंडर्ड मैथ लेना है एक्चुअली, तो उसमें एक प्रोविज़न था basic math वालों को, basic math वाले बच्चे के लिए प्रोविज़न था कि वो कंपार्टमेंट एग्जाम दे के फिर से स्टैंडर्ड मैथ ले सकता है, यानी उसको स्टैंडर्ड मैथ का पेपर देना होगा तभी उसको स्टैंडर्ड मैथ ले सकता है। बट अभी कंपार्टमेंट एग्जाम एक्चुअली हो नहीं पाएगा और एग्जाम नहीं हो पाएगा, इस वजह से अगर बच्चा लेना चाहता है तो फिर उसको कैसे देंगे। तो इस समस्या का सोल्यूशन निकालने के लिए उन्होंने ऐसा बोला कि आप दे दीजिए अगर बच्चा मांगता है तो, ठीक है। कैजुअली कोई कंपार्टमेंट एग्जाम अलग से कंडक्ट नहीं कराया जाएगा, सबको जैसे जनरल प्रमोशन मिल जा रहा है वैसे इसमें भी इसको प्रमोट कर दिया जाएगा। तो this is all about this notice. I hope कि आपको वीडियो पसंद आया होगा, और जिनको मैथ लेना हो था या जिनको मैथ लेना था उनके लिए रास्ता थोड़ा साफ हो गया।
और हो सकता है कि भविष्य में भी ये चीज़ें कंटिन्यू की जाए और आपकी जो भी पढ़ाई है उसको कंटिन्यू रखिए, आपका नुकसान नहीं होना चाहिए। आपको जहाँ से भी पढ़ने का मिले, ऑनलाइन ऑफलाइन जिस प्रकार से भी आप अपनी पढ़ाई कंटिन्यू करने का प्रयास कीजिए। जिस प्रकार से लोग कोरोना से लड़ रहे हैं उस तरीके से आपको भी अपने सिचुएशन से लड़ाई करना होगा। तो आपको इस सिचुएशन से बेहतर लड़ पाएँ इसके लिए बेस्ट ऑफ लक। वीडियो अगर आपको पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। हम आपके लिए और भी इससे रिलेटेड अच्छी इन्फॉर्मेशन लेके आते रहते हैं, साथ में आपको एजुकेशनल वीडियोज़ भी हम प्रोवाइड करते हैं। तो मिलते हैं आपके साथ नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।